हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Adobe Photoshop में scratch disk full इस तरह का error आता है तो उसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको मैं सबसे पहले प्रॉब्लम दिखाता हूँ। प्रॉब्लम क्या आता है, जब कभी भी आप इसको ओपन करने की कोशिश करते होंगे या नहीं तो आपके केस में पहले से ही कोई photoshop ओपन है, उसके अंदर यदि आप सेव करने की कोशिश करते हैं तो उस टाइम पे भी इस तरह से error आता है। आप देख रहे हैं इस तरह से आपके केस में भी error आता होगा। किसी भी कंडीशन में इस तरह का error आता है तो इसको कैसे फिक्स करना है वो मैं आपको बताता हूँ। चलिए इसको फिक्स करने के लिए आपको क्या करना है, चलिए मैं इसको यहाँ पे ओके करके इस error को हटा देता हूँ। आप देख रहे हैं यहाँ पे बहुत सारा error आता है। इस error को फिक्स करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे this computer दिखेगा, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे सी ड्राइव फुल है, इसी के कारण यह प्रॉब्लम आ रहा है। यहाँ पे क्या होना चाहिए, कम से कम सी ड्राइव का 10% स्पेस खाली होना चाहिए तभी photoshop ओपन होता है, नहीं तो नहीं ओपन होता है। तो आपको क्या करना है, आपके केस में भी इस तरह से होगा, इसीलिए प्रॉब्लम आता होगा। तो आपको क्या करना है, पहले सी ड्राइव का डाटा आपको क्लीन कर लेना है, जो भी एक्स्ट्रा फाइल है उसको आपको यहाँ से क्लीन कर लेना है, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे टेम्प फाइल आपको क्लीन कर लेना है। यहाँ पे मैं इसको टेम्प फाइल को यहाँ से क्लीन कर लेता हूँ। आप देख रहे हैं यहाँ पे मैं टेम्प फाइल को क्लीन कर देता हूँ। इसी तरह मैं यहाँ पे और भी क्लीन कर देता हूँ ताकि मेरा कुछ स्पेस यहाँ से खाली हो जाए। यहाँ पे मैं इसको भी डिलीट कर देता हूँ। आप देख रहे हैं इस तरह से आपके केस में भी बहुत सारा जंक फाइल होगा, उसको आप डिलीट कर लीजिएगा तो आपका कुछ स्पेस खाली हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये खाली हो चुका है थोड़ा बहुत। यहाँ पे मैं रिफ्रेश करता हूँ, आप देख रहे हैं यहाँ पे कुछ स्पेस खाली हुआ है, लेकिन अभी भी उतना खाली नहीं हुआ है। तो आपको क्या करना है, जो भी एक्स्ट्रा चीज होगा आपको क्या करना है उसको यहाँ पे डिलीट कर लेना है। चलिए मैं अपने केस में एक्स्ट्रा चीज जो भी है यहाँ से मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे मेरा जो भी एक्स्ट्रा फाइल था सी ड्राइव के अंदर जो सेव है उसको मैं डिलीट कर देता हूँ, जो मेरे काम का चीज नहीं है यहाँ पे मैं डिलीट कर दिया। अभी आप देख रहे हैं यहाँ पे टेन जीबी खाली हो चुका है। तो इस तरह से आपको क्या करना है, स्पेस खाली कर लेना है। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, अब आपको ओपन करके चेक कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पे ओपन करके दिखा देता हूँ। आप देख रहे हैं अभी ये ओपन हो चुका। पहले ये error आ रहा था लेकिन अभी कोई error नहीं आया, अभी ये ओपन हो चुका। तो इस तरह से आप इस error को फिक्स कर सकते हैं। दूसरा चीज आपको क्या करना है, मान लीजिए आपका फाइल पहले से ही ओपन है लेकिन उसके अंदर आप सेव एज करने की कोशिश करते हैं या सेव करने की कोशिश करते हैं तो ये फाइल सेव नहीं हो पा रहा है, उस टाइम पे भी इस तरह से error आता होगा। उस कंडीशन में आपको क्या करना है, यहाँ पे एडिट दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रेफरेंस के ऊपर आपको जाना है। इसके बाद यहाँ पे स्क्रैच डिस्क दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट ये सी ड्राइव सेलेक्टेड होता है, इसलिए इस टाइप का ये प्रॉब्लम आता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे डी ड्राइव या ई ड्राइव जिस भी ड्राइव को आप सेलेक्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे आप मल्टीपल ड्राइव भी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद भी आपका यह प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरह से इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.